दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको जो गंडमुल के 6 नक्षत्र हैं उनके बारे में बताने वाला हूँ देखो और सबसे पहली बात दोस्तो यह है कि सभी 6 नक्षत्र जो गंडमुल के होते हैं वो हमेशा आपको नक्सान नहीं देते हैं आपको जनम इसमें हुआ है, छे नक्षत्रों में किसी में हुआ है, तो सबसे पहले आप, क्योंकि देखो, एक नक्षत्र के चार चर्ण भी होते हैं, तो आपको मतलब चर्ण भी पता होना चाहिए, जैसे कि मालो, आपका जनम अश्वनी निशत्तर में हुआ है लेकिन आप पहले ये देखे कि अश्वनी निशत्तर के कौन से चर्ण में हुआ है वो आपको अभी मैं clear पूरे करने वाला हूँ और ये भी पता आपको चल जाएगा कि आपका जो निशत्तर है वो आपके मतलब पुरवार की किस मैंबर को खराफल देगा देखो सभी वैसे नक्षत्तर खराफल भी नहीं देते क्योंकि इनमें से कई ऐसे नक्षत्तर हैं ऐसे चर्ण हैं जो हमें अच्छे वल्वी देते हैं तो सबसे पहले तो देखो अगर आपका चंदरमा अश्वनी नक्षत्तर में बैठा है अशलेशा नक्षत्तर में बैठा है या मगा नक्षत्तर में बैठा है या जेठा और या मूला या रेवती नक्षत्तर में बैठा है तो आपका जो जनम है वो गंड मूल नक्षत्तर में हुआ है उसके बाद आपने ये देखना है कि आपका मतलब जो नक्षत्र है वो कौन से चर्ण में बैठा है यहाँ पर देखो आप अगर माल लो आपका जो जनम है वो अश्वनी नक्षत्र में हुआ है उसमें देखो चार चर्ण होते हैं अगर वहाँ पर देखो एक नंबर लिखा अगर आपके पास खुंडली अपकी बनी हुई है तो आपको यह पता असानी से चाल जाएगा अगर आपका जो अश्वनी नक्षत्र है उसके अगर परतम चर्ण में आपका जनम हुआ है तो उसका नुकसान क्या होगा उसका नुकसान उसके पीता को होगा देखो यहाँ पे लिख रखे हैं अगर परतम चर्ण में जनम हुआ है तो पीता को कष्ट होता है जानिकि उस अश्वनी नशकत्र के दूसरे चर्ण में आपका जन्म हुआ है तो आप विया लेख रखा है मतलब आपके दन का उस बच्चे के दन का फजूल खर्च जीवन में होता रहेगा इसके लावा दूसरा नुसान कोई नहीं होगा सिर्फ उसका जो धन है उसका खर्च होगा अगर उसके तीसरे चर्ण में अश्वनी नशकत्र के तीसरे चर्ण में उस बच्चे का जन्म हुआ है तो यहां पे देखो यात्रे लिख रखी मतलब उसकी फजूल की यात्रे होगी इसके लावा ना तो उसके मादा पेता को कश्ट होगा, ना किसी को कश्ट नी होगा, सिर्फ फजूर की यात्रे होगी अगर उसके चोथे चर्ण में, अश्वनी नश्यक्तर के चोथे चर्ण में उस बच्चे का जन्म होगा है तो यह उस बच्चे के स्वास्त के लिए आनी का रखा है जात के स्वास्त और स्रीर को करश्ट होगा मतलब उस बच्चे के स्वास्त के लिए आनी का रखा है उसके स्रीर को करश्ट होगा मतलब यह आपको बिल्कुल क्लीर होना चाहिए कि आपका जो गंडमूल नक्षत्र है वो कौन सी चर्ण में बैटा है बात करते हैं अशलेश्चा नक्षत्र की अगर आपका जो गंडमूल है अशलेश्चा नक्षत्र में हुआ है तो उसके पहले देखो अगर प्रत्म चर्ण में हुआ है तो वो देखो लिखरक है कि विशे अगर दूसरे चर्ण में हुआ है तो आपके पीता की दन की हानी होगी मतलब पीता के दन के लिए नुकसान करेगा दूसरा चर्ण अगर तीसरे चर्ण में है अशलिश्या की तीसरे चर्ण में है तो आपकी माता को कश्ट होगा और आपके नान के पक्ष के लिए कश्ट कारी है और इसके लब अगर चोत्र चोत्र चर्ण में आपका जो आपका चर्ण है चोत्ता है फिर आपके माता के लिए माप करना पीता के लिए कश्ट कारी होगा तो दोस्तों मेरा कहने का मतलब यही है कि आपको मतलब बिल्कुल यह clear होना चाहिए कि आपका जो गंड मूल नक्षत्र है वो कौन से चरन में बैटा है तब ही आपको यह decide होगा कि आपका जो नक्षत्र है वो आपको किसको नक्सान देगा बात करते हैं तीसरे गंड मूल नक्षत्र मगा की अगर आपका गंड मूल मगा नक्षत्र में जनम हुआ है अगर उसके प्रत्म चर्ण में आपका जनम हुआ है तो आपकी माता को कष्ट होगा अगर दूसरे चर्ण में है तो पीता को कष्ट होगा अगर तीसरे चर्ण में है और तीसरे और चोथे चर्ण में है तो वो आपके लिए अच्छा है मतलब आपको अच्छे फल देगा देगा देखो क्योंकि मैं पितले बचाश सुक हूँ कि सभी गंडबूर निशत्र हमें खराफल नहीं देते तो अगर आपके मगा के तीसरे और चोथे चर्ण में आपका जनम हुआ है तो आप मतलब बेफिकर हो जाएं क्योंकि वो आपको अच्छे फल देगा तीसरे और चोथे चर्ण में आगे बत करते हैं जेठा निशत्र की देखो अगर इसके आपके प्रत्म चर्ण में जन्म हुआ है तो आपके बड़े भाई को कश्ट होगा अगर दूसरे चर्ण में हुआ है तो अनूज को लिख रखाया मतलब आपके चोटे भाई को कश्ट होगा अगर तीसरे चर्ण में आपका जन्म हुआ है तो आपकी माता और पिता को और अगर चोथे चर्ण में हुआ है तो बालक को कश्टो जानि कि पहले चर्ण में भाई को, बड़े भाई को, दूसरे चर्ण में छोटे भाई को, तीसरे चर्ण में आपके माता पिता को और चोथे चर्ण में उस बच्चे को कष्ट होगा जिसका ये गंडमोल जिट्था निशक्तर के चर्ण में बैठा है बात करते हैं पांच में निशक्तर मुला निशक्तर की अगर इसके प्रत्म चर्ण में जनम हुआ है तो आपके पिता को कश्ट होगा और आपके ससुर के लिए कश्ट कारी है और दूसरे चर्ण में हुआ है तो आपकी माता को कश्ट होगा और तीसरे चर्ण में जनम हुआ है तो आपके माता पिता की दन की हानी होगी देखो सिर्फ उसके अपके मातापिता की दन की हानी अगर तीसरे चर्ण में जनब होगा है मूला के नशक्त्र के तीसरे चर्ण अगर मूला शक्त्र के चोथे चर्ण में बच्चे का जनब होता है तो वह शुब माना गया देखो लिखे रखता है शुब माना के मतलब वो आपको क्राफल बिल्कुन नहीं देगा आपके लिए अच्छा है बात करते हैं छटे नशक्तर रेवती नक्षक्तर की अगर इसके प्रत्थम दूसरे और तीसरे चर्ण में बच्चे का जनम होता है तो वो शुब है मतलब ये देखो चैनल यहीं कि सबसे जुरूरी है कि आपको झैसे कि आंप अंडव द्रा देते हैं कि आपका गंडबूल में नक्षक्तर में जनम हुआ है तौ आपके मातापितो को गश्ट Гэndagafday मतलब पहले है इस बिल्कुल पता करें कि आपका आपका गंद्रमा शकानले कि आपका चन् गंड मोल निश्क्रत्र में जन्म होगा है और उसके बाद आप ये देखें कि कौन से चर्ण में आपका जन्म होगा है जो कि आपको मैं बता चुका हूँ इसके लब अगर आपको कोई मेरी बात समझ नहीं आती है आप मुझे वर्ट सब करके पूश भी सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें जारस जारस शेर करें तांकि दूसरे लोगों के पास ये जानकरी हो सके और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राब भी कर लें